नमस्कार दोस्तों। दोस्तों 17 सितंबर 2022 हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के उपलक्ष्य पर भारत में आठ नामीबियाई चीते लाए जा रहे हैं। इस वीडियो लेक्चर में हम चीते और उससे जुड़ी विशेषताओं को जानेंगे। वीडियो के अंत में मैं आपको उस नेशनल पार्क का नाम बताऊंगा जहां पर चीतों को ट्रांसलोकेट किया जाएगा। दोस्तों, चीते शेर या बाघ की तरह दहाड़ते नहीं हैं, बल्कि बिल्लियों या यूं कहूं कि पक्षी की तरह धीमी गति की आवाज़ निकालते हैं। इसकी वजह यह है कि चीते के गले में वो हड्डी नहीं होती जिससे वो दहाड़ सके। खैर, आवाज़ से अलग चीता दुनिया का सबसे तेज़ जानवर है। वो किसी स्पोर्ट्स कार से भी तेज़ दौड़ सकता है। उसे शून्य से नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ने में महज तीन सेकंड लगते हैं। लेकिन चीता बहुत दूर तक इतनी तेज़ गति से नहीं दौड़ पाता। आमतौर पे ये तेज़ गति 300 मीटर तक रहती है। चीता अपना काफ़ी समय सुस्ताने में लगाता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं इसका नाम चीता कैसे पड़ा? ये नाम हिंदी के शब्द चित्ती से बना है, क्योंकि इसके शरीर में चित्तीदार निशान देखने को मिलते हैं। चीते के आंखों के नीचे जो काली धारियां आंसुओं की तरह दिखती हैं, वो दरअसल सूरज की तेज़ किरणों को रिफ्लेक्ट करती हैं, जिससे वो तेज़ धूप में भी देख सकता है। लेकिन चीते रात को शिकार नहीं कर सकते। मुगल बादशाहों को चीते पालने का शौक था। वो अपने साथ चीते को शिकार पर ले जाते, जो आगे आगे चलते थे और हिरणों का शिकार करते थे। भारत में चीतों को उन्नीस सौ बानवे में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। अब एक बार फिर इन्हें भारत में बसाने की कोशिश हो रही है। अफ्रीकी देश namibia और साउथ अफ्रीका से चीते को ट्रांसलोकेट किया जाएगा मध्य प्रदेश के Kuno national park में। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल Multifront को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।